नमस्कार बिहारी नियूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ ने आए फटा फट अंदाज में देखते हैं 30 खबरे दिल्ली में परदूसर का अस्तर गंभीर हो गया है जिस से 49 पॉलिशन मॉनिटरिंग एश्टेस्पो में सी 32 पर 1 QI गंभीर दर्ज हुआ भारी धुंद और खतरनाख हवा के कारण पाचवी कलास तक के स्कूल बंद कर दिये गए हैं अब बच्चे ऑनलाइन कलास के जरिए सिक्षा पराप्त करेंगे पीम नरेंद्र मोदी ने बियार के जमूई में भगवान विर्सा मुन्डा के 150 वी जयनती पर जन जाती गौरत दिवस कारिक्रम महसलिया इस मौके पर उन्होंने विर्सा मुन्डा के नाम पर 150 रुपए का स्मारक सिक्का और 5 रुपए का डाउक टिकेट चारी किया साथी 6,640 करोड रुपए की उचनाओ का उधाटन और दो जन जाती म्यूजियम और रिसर्च सिंटर का भी सिला ने आसकिया राश्टपती दुरपदी मुर्मुने भगवान विर्सा मुंडा की 150 वी जैन्ती के उसर पर जन जाती गौर दिवस के बधाई दिया और उनकी पावन स्मिर्ती को नमन किया उन्होंने जन जाती समाज के उज्वल भविस्य के लिए सविधान की आदर्सों और नई चेतना को एहम बताया आज 15 नॉमबर गुरुनानक जैन्ती के मौके पर सेर बजार बंद रहा इस दिन NSE और BSE में कोई कारोबार नहीं हुआ जबकि MCX और NCDEX सुबर 9 से 5 बजे तक बन रहे और फिर साम 5 बजे से ट्रेंडिंग शुरूआ साल के बाकी दो एश्टॉक मार्केट होलीडे 20 नॉमबर और 25 दिसंबर को होंगे हुंड़ी मोटर ने जोस मुनोज को अपना नया CEO नुक्त किया है जसे वे कमपनी के पहले विदेशी CEO बन गये है मुनोज जो पहले हुंड़ाई की Global Chief Operating Officer थे 2019 से कमपनी से जुड़े हुए है इससे पहले उन्होंने निसान मोटर कमपनी में 15 साल तक काम किया था नियूजिलेंड के दिगज तेज गिंदबाज टीम साओधी ने टेस्ट किरकेट से रिटार्मेंट का एलान किया है वेंगलेंड के खिलाफ 28 नौबर से सुरू हो रही तीन मैचों की घरेलू टेस्ट से रिज के बाद अपने टेस्ट करियर को अलविदा ले लेंगे 35 साल के साओधी ने 104 टेस्ट मैचों में 380 विकेट लेकर नौजिलेंड के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे गिंदबाज बनने का रिकॉर्ड हासिल किया हैदराबाद में 15 नौबर को कॉंसर्ट से पहले तिलंगना सरकार ने पंजाबी सिंगर दिलजीत दोसांज की टीम और होटल नोबेटल को नोटिस जारी किया है तिलंगना के जिला कल्याड अधिकारी दोरा जारी नोटिस में गायक को लाइप सो के दोरान पटियाला पग और पंजी तारा जैसे गाने नहीं गाने को कहा गया है भारत ने DR डियो दोरा ब्रक्सित गाइडेड पिनाक वेपन सिस्टम का सफल परिक्षण किया ये सिस्टम 40 सिकेंड में 12 रॉकेट दागनी की छमता रखता है और एक साथ कई लक्षों पर सटीक हमला कर सकता है रक्षाम अंतराली का अनुसार तीन अलग-अलग स्थानों पर 24 रॉकेट दागे गया है जो सभी अपने लक्षों को सफलता पुर्वक भेदने में सक्षम रहे और डी इंडिया ने अपनी अपकमिंग लक्जरी SUV Q7 के फेसलिफ्ट मॉडल की बुकिंग सुरू कर दी है वियार सरकार ने अगले साल विदान सबाचुनाव से पहले परटना में मेटरोट ट्रीन चलाने का फसला लिया है इसके लिए काबिनेट से 115 करोर रुपए की मंजूरी मिली है जिसमें 33 करोर रुपए की लागत से एक ट्रेन खरीदी जाएगी प्रात्मी कोरिडोर पर ट्र काइंट वेंचर मेरिलांस की 63.163 और डिजनी की 36.8 चार परतिसरत हिस्यदारी होगी जिसकी कुल वैलू 70,000 करोर रुपए से अधिक है नीता अमबानी इस नई कंपनी की चेयर परसन होंगी जबकि 3 CEO विलकर इसके संचालन की जिम्हधारी निभाएंगे WhatsApp की नया Message Drafts फीचर लॉंच किया है जो अधूरी Message को स्वचालित रूप से सेव कर देता है ताकि यूजर बाद में उसे पूरा कर सके ये फीचर iOS और Android दोनों पर काम करेगा जिससे यूजर्स को अधूरी Message को भूलने की समस्या से राहत मिलेगी कार्तिक पुर्णिवा के उसर पर हर्दवार से आयोधय तक गंगा घाटो पर सरदालों की भारी भीरोंडी जहां पवित्र असनान के बाद दान और पुन्ने कारिक किये गए सुरक्षा के विसेज परबंद किये गए हैं और बड़ी संख्या में सुरक्षा बल घाटो पर तैनात किये गए हैं मानेता के अनुसार आज के दिन गंगास्नान से पूरे महीने का पुन्ने पराप्त होता है सियर बजार के साथ साथ सोने की कीमतों में भी गिरावाट जारी है एक नॉवंबर से अब तक 24 का रेट सोने की कीमत में 5,000 रुपए से अधिक की कमी आई है गुरुवार को MCX पर 10 गराम 24 का रेट सोने में 700 रुपए से ज़ादा की गिरावाट देखने को मिले FY 24-25 के लिए audit की जरूरत वाले कार्पूरेट्स और टेक्स पेर्स के लिए ITR फाइलिंग के आकरी तारीख 15 नॉवंबर 24 तैकी गई है पहले ये डेडलाइन 31 अक्टूबर 24 थी जिसे बढ़ा दिया गया था Tax Audit Report ITR से मेल खाना चाहिए और ITR फाइल करने से पहले रिपोर्ट जमा करना अनिवार रहे है उतर परदेश लोक से वायोग ने चातरों की परदर्सन के बाद अवना फैसला वापस ले लिया है अब UPSC की परिक्षा एक दिन और एक सिफ्टम होगी इसके अलावा RO ARO परिक्षा के लिए एक कमेटी बनाई गई है NCRTC ने नमो भारत स्वाट फिल्म मेकिंग परतियुक्ता की घोसना की है जिसमें फिल्म और कंटेंट क्रियेटर्स एक दिसमला पांच लाख रुपए तक के पुरुसकार जित सकते हैं जिक्ता में भाग लेने के लिए परतिभागियों को नई नमो भारत ट्रेन और RTS एस्टेशन की स्वाट फिल्म यारेल बनानी होगी सब्मिशन के आखरी तारीक जो है 20 दिसमबर 2024 है और वीडियू MP4 या MOB फॉर्मिट में जमा करनी होगी भारतिय स्टेट बैंक ने 15 नमोबर 2024 से अपने करजों पर ब्याज दरों में 5 basis points तक की बढ़ोतरी की है अब 3 महिने 6 महिने और 1 साल के MCLR की दरे करम 18.55 परतिसत 8.9 सुन परतिसत और 9 परतिसत हो गई है इस बढ़ोतरी से होम लोन, कार लोन, एजुकिसन लोन और परस्टनल लोन की EMI में इजाफा होगा केरल सरकार ने जुलाई में वायनाड में हुए भुवस खलन और बार को राश्टी आपदा घूसित करने की मांगी लेकिन केंद्री ने से औस्विकार कर दिया केंद्री गिरी राजवंत्री नित्यानंदराय ने बताया कि SDRF और NDRF के दिसाने दिसु के तहरती से राश्टी ये आपदा नहीं माना जा सकता किरिसिल के रिपोर्ट के अनुसार भारत के एकनॉमी 2021 तक साथ ट्रिलियन डॉलर तक पहुचने के उमीद है जबकि देश की जीडिपी की ओसत वार्सिक वरिधिदर 6.7 परतिसत रहने का अनुमान है रिपोर्ट में बताया गया है कि बितवर्ष 25-31 के दौरान महामारी से पहली की दसक की ओसत विकासदर 6.6 परतिसत जैसी बनी रहेगी इंडियन बैंक ने फाइनेंसियल लिटरेसी काउंसलर के पदों के लिए भरति निकाली है जिसके लिए आवेदन पर किरिया सुरू हो चुकी है एक शुक उमिद्वार 30 नौमर तक आवेदन कर सकते हैं और अधिक्तम आयू सीमा 68 वर्स ने धारित की गई है योग्यूमिद्वार बैंक के आधिकारिक वेबसाइट इंडियन बैंक डॉट इन पर जाकर आवेदन कर सकते हैं हैदरबाद स्थित RISL की साय कंपणी रियस्टने बिलिटी इंटरनेशनल ले सिंगापूर के परमुक अपसिष्ट परबंदन कंपणी G3 एनवार्मेंटल प्राइबेट लिमिटेट का अधिगरहन किया इस अधिगरहन से कंपणी की वैस्विक अपसिष्ट परबंदन छमता को और मजबूती मिलेगी परदानमंतरी नरिंदर मोदी 13 दिसंबर को परियाग राज पहुचेंगी और महाकुम से पहले 6500 करोड रुपए की 150 से अधिक परियोजनाव काउद खाटन करेंगी इस दोरान वे करीब 4 घंटी सहर में रहेंगे मिलादिकारी बिजय किरन आनंद ने इसकी जानकारी दी कॉंग्रिस से तर राहुल गादी ने गोड़ा में जनसभा को संबोधित करते हुए परदानमंतरी नरिंदर मोदी पनिसाना साधा उनोंने आरोप लगाया कि मोदी अरब पतियों के हितों की सेवा कर रही है और उनकी कर्ज माफ कर दिये जबकि किसानों को कोई राहत नहीं मिली राहुल गादी ने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी मोदी से डड़ती नहीं राजस्तान के देवली ओनियारा उप्चुना में नर्दलिय परत्यासी नरेश मेरा द्वारा एचडीम को थपड़ मारने के मामले ने तुल पकड़ लिया है इस घटना के बाद परदीस भर की RSS अधिकारी मुख्यमंतरी भजनलाल सर्मा से मिले और एमपुलवाज पोटिक्शन एक्ट लागू करने की मांग की चर्चा है कि राजस्तान में जल्द ही ये एक्ट लागू किया जा सकता है उत्तर परदीस लोक सिवायोग ने PCS 24 की प्रारंभित परिक्षा की तारीख बदल दी है अब ये परिक्षा 22 दिसंबर को एक ही दिन आयूजित होगी जिसमें दो पाली होगी 7 और 8 दिसंबर को होने वाली परिक्षा को टालने का निर्ने चातर अंदोलन की कारण लिया गया है परदान मंतरी नरिन मोदी ने भगवान बिर्सा मुंडा की 150 वी जैनती के मौके पर विहार की जमूई में कारिक्रम महिसा लिया इस उसर पर केंद्री मंतरी मनुहरलाल ने एलान किया कि दिल्ली के सराय कालिखा आई एस बिटी चौक का नाम बदल कर विर्सा मुंडा चौक रखा जाएगा जन जाती का औरत दिवस के रूप में ये आयूजर पूरे दिस्वी धूमधाम से मनाया जा रहा है UGC Graduation Course की Duration में Flexibility लाने पर काम कर रहा है जो तो 25-26 Academy Year से लाग होगी इसके तहट छातर को 3-4 साल के डिगरी 2-2.5 साल में पूरी करने का अबिकल्प मिलेगा UGC Chairman M. चगदीश कुमार ने ये जानकारी IIT मदरास के कारिक्रम में दी आज के लिए बस इतना ही कल जिन लोगों ने हमारी सवाल का जवाब दिया था उनके नाम है कमेंट में जरूर बताईएगा आज के लिए इतना ही धन्यवाद